दोस्तों, आज मैं आपको यूरिक एसिड के बारे में बताने वाला हूं। आखिर क्या है ये यूरिक एसिड, ये शरीर में कैसे बढ़ता है और इसके क्या लक्षण हैं और हम इसे कम कैसे कर सकते हैं। शरीर में प्यूरिन के टूटने से यूरिक एसिड बनता है। प्यूरिन एक ऐसा पदार्थ है जो खाने वाली चीजों में पाया जाता है। खाने वाली चीजों से यह शरीर में पहुंचता है और फिर खून के माध्यम से बहता हुआ किडनी तक पहुंचता है। वैसे तो यूरिक एसिड यूरिन के थ्रू शरीर से बाहर निकल जाता है, मगर कई बार यह शरीर में ही रह जाता है। इसके कारण इसकी मात्रा बढ़ने लगती है। पहले यूरिक एसिड उम्र बढ़ने के दौरान जब किडनी कमजोर पड़ने लगती थी, किडनी अच्छे से काम करना कम कर देती थी, तब बढ़ता था। लेकिन अब यह समस्या खराब लाइफस्टाइल की वजह से यंग लोगों में भी होने लगी है। आइए जानते हैं शरीर में यूरिक एसिड जमा क्यों होता है। इसकी सबसे बड़ी वजह है दोस्तों, पूरे दिन भर में पानी कम पीना। पानी कम पीने की वजह से पेशाब कम आएगा और ये यूरिक एसिड केवल मल मूत्र द्वारा ही बाहर निकल सकता है। इसे निकलने का और कोई जरिया नहीं है, कोई रास्ता नहीं है। यूरिन कम आने से वेस्ट प्रोडक्ट जो होते हैं ना, शरीर के अलग अलग हिस्सों में जाकर जमा होने लग जाते हैं। यह यूरिक एसिड खासतौर पर कम पानी पीने से होता है या फिर किडनियों के सही से काम नहीं करने के कारण होता है। इसके अलावा आप अपने डाइट के अंदर ऐसी चीजों का सेवन कर रहे हैं जिसके अंदर प्यूरिन की मात्रा ज्यादा होती है, जिसकी वजह से हमारे शरीर में यूरिक एसिड की मात्रा बढ़ने लगती है और यह यूरिक एसिड शरीर के अलग अलग ज्वाइंट्स में जाकर जमा होना शुरू हो जाता है। ये प्यूरिन आपको नॉनवेज खानों में ज्यादा मिलता है, रेड मीट में, फिश में इसकी मात्रा सबसे ज्यादा होती है। इसके अलावा कुछ सब्जियों में भी यह पाया जाता है, जैसे कि मशरूम, पत्ता गोभी, है ना, दालें हैं, ड्राई फ्रूट्स हैं, इन सब में प्यूरिन बहुत ही अधिक मात्रा में होता है। वैसे तो यह एक प्रोटीन है, पर इसकी ज्यादा मात्रा होने की वजह से शरीर में इकट्ठा होना शुरू हो जाता है। इसके अलावा अगर आप ज्यादा मात्रा में चीनी का सेवन करते हैं, ज्यादा मात्रा में अल्कोहल का सेवन करते हैं, लंबे टाइम से अल्कोहल का सेवन कर रहे हैं, तब भी यूरिक एसिड बढ़ने का एक ये कारण है। दोस्तों, अब लक्षणों की बात करें तो यूरिक एसिड एक तरह का गाउट अर्थराइटिस है, जो बहुत ही ज्यादा पेनफुल अर्थराइटिस होता है। इसका दर्द बहुत ही दर्दनाक होता है, जो शरीर के अलग अलग ज्वाइंट्स में होता है। शरीर में यूरिक एसिड बढ़ने की वजह से यह शरीर के ज्वाइंट्स में इकट्ठा हो जाता है, चुभन देता है और उंगलियां भी टेढ़ी मेढ़ी होने लग जाती है। यह छोटे छोटे ज्वाइंट्स को ज्यादा प्रभावित करता है। अगर आप सुबह उठते ही अपने हाथों की उंगलियों में या फिर पैरों की उंगलियों में अकड़न या फिर घुटनों में अकड़न महसूस करते हैं तो आप अपना यूरिक एसिड जांच जरूर करवा लीजिए। आइए अब बात करते हैं इसके इलाज के बारे में। घरेलू उपाय के जरिए यूरिक एसिड का इलाज आप कैसे कर सकते हैं, इसके बारे में जानते हैं। तो सबसे पहली और बहुत ही जरूरी चीज है पानी। यूरिक एसिड शरीर में से बाहर करने के लिए आपको रूटीन से ज्यादा यानी कि कम से कम डेढ़ गुना पानी पीना चाहिए। अगर आप गुनगुना पानी पी सकें तो इसके फायदे नॉर्मल पानी से ज्यादा होंगे। ठंडा पानी तो वैसे भी यूरिक एसिड में बहुत ही ज्यादा नुकसानदायक होता है। तो आपको जब भी प्यास लगे तो आप गुनगुना पानी पीजिए या फिर मिट्टी के घड़े का पानी पीजिए, नहीं तो फिर आप नॉर्मल पानी भी पी सकते हैं। लेकिन आपको यहाँ पर फ्रीज वाला ठंडा पानी नहीं पीना है।
इसके अलावा ज्यादा से ज्यादा विटामिन सी और सिट्रिक एसिड वाली चीजें खाने से यूरिक एसिड शरीर से बाहर हो जाता है। विटामिन सी बढ़े हुए यूरिक एसिड को कम करने का बहुत ही आसान इलाज है। आप जरूर डाइट में विटामिन सी वाली चीजों को शामिल कीजिए, खासकर आंवला और नींबू का सेवन अवश्य कीजिए। इसके अलावा आप एप्पल साइडर विनेगर का भी सेवन कर सकते हैं। यह शरीर में से यूरिक एसिड को बाहर करने में बहुत हेल्पफुल होता है। एप्पल साइडर विनेगर के अंदर एंटीऑक्सीडेंट, एंटी इंफ्लेमेटरी गुण बहुत ज्यादा मात्रा में मौजूद होता है, जो शरीर में एसिडिक नेचर को घटाने का काम करते हैं। तो इस सिरके का काम है खून के पीएच वैल्यू को बढ़ाना और यूरिक एसिड को शरीर में कम करना। तो आप रोजाना दो चम्मच सेब के सिरके को आधे गिलास नॉर्मल पानी या फिर गुनगुना पानी भी आप ले सकते हैं। इसके अंदर मिलाकर सुबह खाली पेट पीते हैं ना, तो यूरिक एसिड शरीर में से बाहर हो जाएगा। लगातार कम से कम इस तरह 45 दिनों तक, डेढ़ महीने तक सेवन कीजिएगा। इसके अलावा आप छाछ का सेवन कर सकते हैं। जी हाँ, बटर मिल्क का। छाछ के अंदर आप चार से पांच पुदीने के पत्ते को क्रश करके डाल दीजिए। आधी चम्मच इसके अंदर भुना हुआ जीरा पाउडर डाल दीजिए। साथ ही इसके अंदर दो चुटकी भुनी हुई अजवाइन डालकर इसे मिक्स करके पिया कीजिए। आप इस तरह से छाछ बनाकर रोजाना दो से तीन गिलास पी सकते हो, बहुत फायदा मिलेगा। इसके अलावा दालों से ज्यादा आप सब्जी और फल को खाइए। सब्जी और फल खाने से यूरिक एसिड शरीर से बाहर होता जाएगा। इसके अलावा सब्जियों और फ्रूट्स में आप सेब और टमाटर ज्यादा खा सकते हैं। ये यूरिक एसिड कंट्रोल करने का बहुत ही अच्छा सोर्स है। यूरिक एसिड एक ऐसी समस्या है जो हड्डियों में जमा होती है और जोड़ों का दर्द और सूजन देती है। सूजन और दर्द को दूर करने के लिए आपको अपने डाइट में रोजाना केला भी खाना चाहिए। जी हाँ, केला खाने से दर्द कम होगा और जो सूजन है ना उसको दूर करती है। इसके अलावा जिन चीजों में ओमेगा थ्री फैटी एसिड ज्यादा होता है उन चीजों को खाने से यूरिक एसिड कंट्रोल में रहता है। आप ओमेगा थ्री का सप्लीमेंट भी ले सकते हो या फिर आप अलसी या अखरोट को डाइट में शामिल कर सकते हो। अलसी और अखरोट आप इस गर्मी के मौसम में भिगो कर सेवन कीजिएगा। रात को दो चम्मच की मात्रा में अलसी को पानी में भिगो दीजिए और सुबह छान कर अलसी के दानों को चबा चबा कर पी लीजिए और बचा हुआ पानी भी पी लेना है। इसके अलावा अगर आप अखरोट भिगोते हो तो थोड़े से पानी में दो अखरोट भिगो दीजिए और सुबह भीगे हुए अखरोट को चबा चबा कर खा लीजिए। इसके अलावा आप तिल और गुड़ का सेवन भी कर सकते हैं। ये दोनों ही चीजें शरीर में बढ़े हुए यूरिक एसिड को कम करते हैं। आपको इनका सेवन एक साथ करना है। सर्दी के दिनों में आप इसका लड्डू बनाकर खा सकते हैं, लेकिन अगर आप इसको गर्मी के मौसम में इस्तेमाल कर रहे हैं तो आप एक चम्मच तिल को रात भर पानी में भिगोकर रख दीजिए और सुबह आप भीगे हुए तिल को गुड़ के साथ चबा चबा कर खा लीजिए। इस तरह तिल और गुड़ खाने से शरीर में से यूरिक एसिड कम होने लग जाएगा। इसके साथ ही जितने भी अम्लीय चीजें हैं उसका सेवन पूरी तरह से बंद कर दें, जैसे कि शराब है, चाय कॉफी है। इसके अलावा रेड मीट, चीनी यानी शक्कर, राजमा, चावल, छोले, है ना, मैदा, बीन्स, इनका सेवन भी कुछ टाइम के लिए रोक दें।
आप नाश्ते में ज्यादा से ज्यादा फाइबर का सेवन कीजिए। आप ओट्स खा सकते हो, हो सके तो खाली पेट रोजाना एक सेब जरूर खाएं। सेब के अंदर मैलिक एसिड होता है जो यूरिक एसिड को मेल्ट करने यानी कि उसे पिघलाने का काम करता है, शरीर से बाहर करने का काम करता है। अगर आप यूरिक एसिड की समस्या को बहुत ही जल्दी कम करना चाहते हो तो रोजाना दोपहर को खाना खाने के बाद एक चम्मच सौंफ और एक चम्मच भुनी हुई अलसी के बीजों को खाना शुरू कर दीजिए। भुनी हुई अलसी का सेवन करने से यूरिक एसिड क्रिस्टल बहुत ही जल्दी पिघलकर शरीर से यूरिन के थ्रू बाहर निकल जाता है। आप सौंफ और अलसी का सेवन लगातार रोजाना कर सकते हो, इससे कोई नुकसान नहीं होगा, बल्कि फायदा ही फायदा मिलेगा। इससे आपका डाइजेशन भी अच्छा होगा और शरीर को और भी बहुत से फायदे भी मिलेंगे। इसके अलावा यूरिक एसिड बढ़ने की वजह से अगर आपको गठिया की शिकायत हो चुकी है तो आप रोजाना बथुआ का जूस पीना शुरू कर दीजिए। बथुआ अगर ना मिलता हो तो सफेद पेठा मिलेगा। देखिए बाजार में इस तरह का पेठा मिल जाएगा। सफेद पेठे का जूस पीने से भी यूरिक एसिड की समस्या में बहुत फायदा मिलता है। लगातार साठ दिनों तक अगर आप बथुआ का जूस पी लोगे ना तो इससे यूरिक एसिड की मात्रा में बहुत ही जल्दी आपको फायदा मिलेगा। अगर आपको गठिया है, अर्थराइटिस है, जोड़ों में घुटनों में दर्द होता है या फिर नसों से संबंधित कोई दिक्कत है, शरीर को आप डिटॉक्स करना चाहते हैं तो उसमें बथुए का जूस कमाल का फायदा करता है। साठ दिनों तक आप इसका सेवन जरूर करके देखिएगा। तो दोस्तों आज हमने जाना यूरिक एसिड क्या है, यूरिक एसिड बढ़ने के कारण के बारे में, यूरिक एसिड के लक्षणों के बारे में और इसके डाइट के बारे में। उम्मीद है आपको ये जानकारी, ये वीडियो अच्छी लगी होगी। इस वीडियो को शेयर कीजिए और ज्यादा से ज्यादा जरूर इस वीडियो को लाइक करते हुए जाइए। धन्यवाद।